नमस्कार, आप देख रहे हैं आर सोनी न्यूज़। मैं हूं आपके साथ Shilpa. वसंत कुंज के निगम पार्षद मनोज मेहलावत द्वारा राजोकरी गांव में लगातार चलाया जा रहा है सैनिटाइजेशन अभियान और खुद निगम पार्षद पहुंचे स्थिति का जायजा लेने। साथ ही SDMC को निर्देश देते हुए निगम पार्षद अपने वार्ड में लगातार सैनिटाइजेशन अभियान चला रहे हैं और इस कोरोना काल में अपनी अहम भूमिका निभा रहे हैं। आइए देखते हैं Shilpa के साथ Dolat Sharma की ये रिपोर्ट।
VasantKunj के निगम पार्षद ManojMehlawat के द्वारा राजोकरी गांव में लगातार चलाया जा रहा है सैनिटाइजेशन अभियान। जी हां, तस्वीरें हम आपको राजोकरी गांव की दिखा रहे हैं, जहां पर SDMC के कर्मचारियों के साथ नजर आ रहे हैं खुद VasantKunj के निगम पार्षद ManojMehlawat। लगातार राजोकरी गांव में सेनिटाइजर अभियान जो है वो चलाया जा रहा है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से SDMC के कर्मचारी जो हैं यहाँ पर पूरे गांव में, चाहे दुकानें हों या घर, पूरी तरीके से सैनिटाइज करते हुए नजर आ रहे हैं। राजधानी दिल्ली में लगातार अब कोरोना के मामले भी बेहद कम होते हुए नजर आ रहे हैं और कहीं ना कहीं इस कम होते हुए आंकड़ों में SDMC की भी भूमिका है, क्योंकि लगातार जिस तरीके से जो सैनिटाइजेशन का अभियान है वो लगातार इसी तरीके से VasantKunj वार्ड के राजोकरी गांव में और अलग-अलग जगहों पर इसी तरीके से चलाया जा रहा है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर SDMC के कर्मचारी जो हैं यहाँ पर सैनिटाइजेशन करते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ गलियों में मैनुअली भी सैनिटाइजेशन जो है वो करी जा रही है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर घर हो या दुकान, पूरी तरीके से सभी को सैनिटाइज किया जा रहा है। खुद VasantKunj के निगम पार्षद ManojMehlawat ने बताया कि इस तरीके का अभियान लगातार हर दूसरे तीसरे दिन करा जा रहा है और जहां पर कोरोना के ज़्यादा केसेस आ रहे हैं वहां पर जैसे ही उनको इसके बारे में पता चलता है और वो अपने SDMC के कर्मचारियों को भेजकर वहां पर सैनिटाइजेशन करवाते हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर जो सैनिटाइजेशन अभियान है वो चल रहा है और साथ ही साथ अपने कर्मचारियों का मनोबल बढ़ाने के लिए खुद निगम पार्षद भी मौजूद रहते हैं और उनके साथ क्षेत्र के जो लोग हैं वो भी रहते हैं और क्षेत्र के लोगों ने भी उनका धन्यवाद व्यक्त किया कि जिस तरीके से ये जो कार्य है बेहद ही सराहनीय है और लगातार अपने वार्ड में ManojMehlawat के द्वारा इसी तरीके से सैनिटाइजेशन कराई जा रही है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से जो सैनिटाइजेशन अभियान है वो चलाया जा रहा है और खुद स्वयं अपने कर्मचारियों के साथ वो ManojMehlawat भी उनके साथ हैं और हर जगह पर जा जाकर वो सैनिटाइजेशन करवा रहे हैं। लगातार कोरोना के दौरान इसी तरीके की तस्वीर हमेशा देखने को मिल रही है VasantKunj वार्ड में, जहां पर लगातार ManojMehlawat नजर आ रहे हैं। राजोकरी गांव की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर आज ये सैनिटाइजेशन अभियान चलाया गया SDMC के कर्मचारियों के साथ, जहां पर आप देख सकते हैं कि पूरे गांव में सैनिटाइजेशन करी गई और कोरोना की रोकथाम के लिए लगातार जिस तरीके से कोरोना के आंकड़े राजधानी दिल्ली में बढ़ रहे थे, अब उसमें बेहद कमी दर्ज करी गई है और लगातार कोरोना योद्धा की भूमिका निभाने वाले SDMC के कर्मचारी लगातार फ्रंट पर खड़े होकर इस कार्य को जोर शोर से कर रहे हैं। तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरीके से पूरी जगह पर, हर जगह पर सैनिटाइजेशन की जा रही है कोरोना की रोकथाम के लिए।
में सैनिटाइज कराया है, कितने कितने दिनों पे कराते हैं और कहाँ कहाँ आप कराया आज?
देखिए, सैनिटाइज राजोकरी में जहाँ पर छोटी गली है वहाँ पर तो हम मैनुअल जो हमारे कोरोना योद्धा हैं, हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट मलेरिया विभाग के, वो निरंतर कर ही रहे हैं। और जैसे ही हमारे टैंकर का नंबर आता है वीकली, तो हम अपने बड़े बड़े रोड जो हो गए उनसे बड़े रोडों पे बड़े टैंकर से कराते हैं। और कई राउंड हमने यहाँ करा लिए हैं, तो हम उसमें लगातार लगे हुए कि हर गली, हर एक घर सैनिटाइज हो जाए हमारे राजोकरी गांव का।
अच्छा, आपके वार्ड में बहुत से क्लस्टर एरिया भी हैं, वहाँ पर किस तरीके से आप लोग सैनिटाइज करा रहे हैं?
क्लस्टर एरिया में भी हम अपना मैनुअल जो हमारा स्टाफ है, जो अपनी पीठ पर ड्रम लाद के बड़ी मेहनत से और बड़ी ही एक शानदार तरीके से वो इस कोरोना की लड़ाई को जीतने के लिए सैनिटाइज का निरंतर काम करते रहते हैं। हर क्लस्टर झुग्गी में वहाँ हमारा विशेष फोकस भी रहता है, क्योंकि वहाँ एक आप भी जानते हैं कि छोटी जगह में काफ़ी लोग रहते हैं, तो वहाँ संक्रमण का खतरा ज़्यादा, तो हम वहाँ विशेष तौर पर इसका ध्यान रखते हैं कि यहाँ सैनिटाइज और भी अच्छी तरह से हो जाए।
अच्छा, देखा जाए तो अब दिल्ली में कहीं ना कहीं जो आंकड़े कम हो रहे हैं उसमें सबसे ज़्यादा भूमिका क्योंकि SDMC के कर्मचारियों ने निभाई, तो लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? क्योंकि अब कोरोना के जो मामले हैं वो कम हो रहे हैं, लेकिन SDMC के कर्मचारियों को उस तरीके का मान सम्मान नहीं मिल पाता, तो क्या कहेंगे उन लोगों के लिए?
देखिए, मैं बिल्कुल ये आप बिल्कुल बिंदास होकर कहूँगा कि SDMC के कर्मचारी, हमारी एमसीडी के कर्मचारियों ने जो इस कोरोना काल में अपनी सेवाएं दी हैं जनहित के लिए, देश हित के लिए, वो काबिल तारीफ़ है। उसका कोई जितनी उनकी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। और कौन क्या उनको सम्मान देता नहीं देता, मैं उसका मुझे उस पर नहीं जाना, लेकिन मैं अपने इन कोरोना योद्धाओं को, अपने एमसीडी के SDMC के कोरोना योद्धाओं को निरंतर सर माथे पर रखता हूँ। हमेशा उनका मान सम्मान, आदर और उनको समय समय पर उत्साहवर्धन के लिए तरह तरह की चीज़ें उनको भेंट करना और उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर इस बुरे समय में निरंतर उनके साथ खड़ा रहा हूँ और आगे भी ऐसे ही खड़ा रहूँगा।